नमस्ते, मैं हूँ अनंत और आप देख रहे हैं द यूनिक न्यूज़. जैसा कि आप जानते हैं कि देश कोरोना वैश्विक संक्रमण महामारी से लड़ रहा है और इसी बीच बेमौसम बरसात अनावश्यक रूप से कहीं ना कहीं पूरे बेगूसराय जिला को अपने चपेट में ले ली है और इसी क्रम में रविवार की लगभग 10 बजे रात भयंकर आंधी और तेज हवाओं के साथ वर्षा का वह स्वरूप आया जिसके कारण कि मंझौल हसनपुर मुख्य मार्ग पे बहुत सारे पेड़ सड़क पे ही गिर गए, जिस कारण आवागमन तो पूर्ण रूप से प्रभावित हुआ ही और इस क्षेत्र में वो वो रबी फसल जो खेतों में लगे हुए थे वो अब पूर्ण रूप से अपने खेत में ही धाराशायी हो गए हैं। इसको लेके किसानों में तो ज़रूर बहुत अधिक असंतोष है और किसान अपने आप को असहज महसूस कर रहे हैं, क्योंकि जहां एक तरफ महामारी की वैश्विक मार है और दूसरी तरफ ये प्रकृति की मार है। दोनों मार के बीच किसान कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा प्रश्नवाचक चिन्ह का सामना कर रहे हैं। और इसी बीच जब हमारी टीम पूरे बेगूसराय जिला के विभिन्न प्रखंड जैसे चेरिया बरियारपुर, मंसूरचक, बछवाड़ा, छौड़ाही, इन सबों का जब दौरा किया तो पता चला कि वो एरिया जिनको प्रशासन के द्वारा हॉट स्पॉट बना के सील किया गया है और वो किसान जो घर से निकलने में भी प्रतिबंधित हैं, वो घर से नहीं निकलेंगे, तो और वैसे किसानों की फसल अब तो पूर्ण रूप से बर्बाद होने के कगार पे है, नष्ट होने के कगार पे है। और यहाँ क्या भी किया जा सकता है, क्योंकि हॉट स्पॉट के कारण उन चिन्हित स्थानों पे बहुत सारे कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं, जिनके कारण जिला प्रशासन की नींद चैन तो बिल्कुल बद से बदतर हो ही गई है और बदतर हो चली है संक्रमण के कारण वहाँ की आम आवाम आबादी। ये बहुत बड़ा प्रश्न है और ये बहुत बड़ा प्रकृति मार भी हम कह सकते हैं। फिलहाल अभी तो हसनपुर और मंझौल मुख्य मार्ग बिल्कुल पूर्ण रूप से पेड़ गिरने के कारण प्रभावित है और बंद है, जिसको लेकर एहतियातन रूप से अनिवार्य सेवाएं, जैसे आप जानते हैं कि केवल दूध की गाड़ी और जन वितरण प्रणाली जो अनाज ढोने वाली गाड़ी होती है वो, या राशन की दुकान की गाड़ी, ये सभी भी बिल्कुल रूप से बंद है, आवाजाही ठप है। हाँ, प्रशासन सुबह से ही लगी हुई है कि इन सबों को हटाया जाए और हटाने के बाद मार्ग को पूर्ण रूप से चालू किया जाए। लेकिन अभी की बहुत बड़ी खबर है यह बेगूसराय से कि प्रकृति का भी बहुत ही विकराल स्वरूप देखने को मिल रहा है, जिसके कारण अलग-अलग प्रखंडों में कई पेड़ों के टूटने की, कई पेड़ों के सड़क पे गिरने की और खेत में लगे हुए फसल नष्ट होने की जानकारी मिल रही है। तो प्रशासन के लिए तो बहुत बड़ी चुनौती बढ़ती चली जा रही है, जहां एक तरफ संक्रमण से लड़ना, वहीं दूसरी तरफ कहें तो अब इस प्राकृतिक आपदा से, क्योंकि एक आपदा संक्रमण के रूप में और एक आपदा वर्षा और हवा के रूप में, इन दोनों आपदाओं से लड़ना बहुत बड़ी खबर अभी की है बेगूसराय जिला से। ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहे द यूनिक न्यूज़ के साथ। बेगूसराय, बिहार।